हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब चले आज हम बनाएंगे मावा तो हमने 5 ग्राम दूद ले लिया है और इसको हमने कडाहें में डाल दिया है गैस को हमने तेज कर दिया है ताकि यह दूद जल्दी गरम हो जाए यह देखिए अब दूद वलने लगा है यह देखिए जैसे दू जैसे जाग बनेगा बस इसको कल्ची से चलाते जाएगा और इसमें ज्यादा मेहनत नहीं लगती है यह देखिए बस इसमें एक दो बारी इसी तरह चला दे और फ्रेंज यह साथों साथ घर का काम भी करते जाएए इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगता है और टाइम भी ब पीच में ही चलाना है यहां मतलब गैस पे खड़े होने की जुरूत नहीं है यह देखिए बस जैसे दूद उपर आने लग जाए बस हलका से चला के रखना है और इस पे ध्यान रखना है तो यह देखिए दूद हमारा नीचे अच्छे से जल रहा है यह जो ज्ञाग है इसको इसी तरना से हम बीच-बीच में इसको चलाते जाएंगे यह 10-12 मिनट में ही हमारा मामा त्यार हो जाता है घर का साथ-साथ काम भी करते जाएगा यह देखिए दूद हमारा बिलकुल गाडा हो गया है बस यह 2 मिनट में बन जाएगा यह देखिए अब यह जो किनारे किनारे कडाही में लगा हुआ है इसको हम छुड़ा देंगे यह देखिए दूध हमारा बिल्कुल अच्छे से गाड़ा हो गया है बिल्कुल मामा बन गया है तो यह देखिए हमने कडाही से अच्छे से सब छुड़ा दिया है यह हमारा मामा बिल्कुल तयार हो गया है देखिए अभी इसको हम एक मिनट और जलाएंगे तक यह अच्छे से सुखा सुखा रहे तो मामा एक हफ्ते तक रख सकते हैं इसको अब हम निकाल लेंगे यह देखिए हमारा मामा तयार हो गया है यह देखिए ये गाइस 500 ग्राम में दूद में ये खरीब 500 ग्राम हमारा मावा तयार हुआ है तो कैसे लगी मेरी वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें जदा जदा सियर करें आए मेरे वील आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने ओरे नुटू पे के सान आपके पास पहुंचती रहे